सो हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. So दोस्तों, आज की ये वीडियो आप सभी बिगिनर्स भाइयों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट एंड दोस्तों काफ़ी ज़्यादा नॉलेजेबल होने वाली है, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग ये बात करने वाले हैं कि अगर आपकी nifty या फिर bank nifty 100 Point ऊपर बढ़ती है तो उसमें आपका पैसा कितने पॉइंट बढ़ेगा। तो दोस्तों कहने का मतलब ये है कि अगर nifty आपकी 100 Point ऊपर की ओर बढ़ती है तो उसमें आपको कितने रुपए का प्रॉफिट देखने को मिलता है। तो दोस्तों आज की ये वीडियो आप सभी बिगनर्स भाइयों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो दोस्तों वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखें, जिससे आपको पूरा कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाए। एंड दोस्तों ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल एंड इंफॉर्मेशन पर्पस के लिए है। तो दोस्तों ट्रेडिंग या इन्वेस्टिंग करने से पहले आप खुद की रिसर्च जरूर करें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को फटाफट स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों मैं सारी चीज़ें आपको यहाँ पर कॉपी पर लिखकर एक एक करके समझाने वाला हूँ, जिससे आपको कोई भी दिक्कत या फिर कोई भी परेशानी समझने में ना हो, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बात करते हैं कि अगर Nifty 50 या फिर bank nifty आपके 100 Point ऊपर बढ़ती है तब यहाँ पर आपको कितना रुपए प्रॉफिट होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग समझिएगा कि एक आपका डेल्टा होता है, जिस ये क्या होता है, ये आपका एक ग्रीक्स होता है। ग्रीक्स, ग्रीक्स के अंदर क्या होता है, एक डेल्टा नाम की चीज होती है। तो दोस्तों जो डेल्टा होता है इसकी जो वैल्यू होती है वो आपकी जीरो से लेकर कहाँ तक होती है, वन के बीच में। जीरो से लेकर वन के बीच में डेल्टा की क्या होती है, वैल्यू होती है। तो दोस्तों इसी डेल्टा की वैल्यू के ऊपर ही हम लोग ये पूरा खेल समझने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोगों को ये पता होना चाहिए कि nifty 50 जो होती है, तो मान के चलते हैं यहाँ पर हम लिख देते हैं, जैसे यहाँ पर क्या है आपका nifty है, ठीक है। तो nifty अभी आपकी करंट मार्केट कितनी चल रही है, कोई भी आप लोग मान लीजिए, जैसे मान लेते हैं हम लोग कि करंट में nifty जो है वो आपकी 24,500 पर चल रही है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपका सीएमपी। सीएमपी मतलब क्या होता है, करंट मार्केट प्राइस। तो nifty अभी आपकी कितने पर चल रही है, 24,500 पर। और यहाँ से अगर nifty 24,600 पर जाती है, मतलब कि यहाँ से कितने पॉइंट बढ़ेगी मार्केट, 100 Point, तब यहाँ पर आपको कितना प्रॉफिट होगा, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लोग दो तीन चीजें लिखते हैं और उसको मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले आप लोग ये देखिएगा कि जो 24,500 है, ठीक है, ये क्या है आपका, ये है आपका एटीएम। एटीएम क्या होता है, जहां पर मार्केट चल रही है उस स्ट्राइक प्राइस को हम लोग एटीएम बोलते हैं, मतलब कि एट द मनी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर एटीएम तो हमने समझ लिया, आपका ओटीएम क्या होता है। तो दोस्तों 24,500 के बाद जो आपका नंबर आएगा, मतलब कि 24,600, ठीक है, ये क्या हो जाएगा आपके लिए ओटीएम।
इसके बाद चौबीस हजार सात सौ, ये क्या हो जाएगा आपके लिए ओटीएम। इसके बाद चौबीस हजार आठ सौ, ये क्या हो जाएगा आपके लिए ओटीएम। तो ओटीएम क्या होता है? ओटीएम वो चीज होती है जहां पर मार्केट अभी आपकी नहीं पहुंची है। तो दोस्तों 24,500 पर आपकी क्या है, मार्केट खड़ी है, तो ये क्या हो जाएगा आपका एटीएम। और जहां अभी मार्केट नहीं पहुंची है तो ये सारे क्या हो जाएंगे आपके लिए ओटीएम। मतलब कि 24,600 पर अभी मार्केट जाने को बाकी है, 24,700 पर भी नहीं गई, 24,800 पर भी मार्केट अभी नहीं गई है, तो ये सारे क्या हो जाएंगे आपके लिए ओटीएम। अब यहाँ पर आप लोगों को समझाना चाहता हूँ कि आईटीएम किसे कहते हैं। तो दोस्तों आईटीएम हम लोग उन्हें कहते हैं जो मार्केट अचीव कर चुकी है। जैसे कि यहाँ पर 24,500 पर मार्केट आपकी क्या है, खड़ी है, ठीक है। इसे मैं अंडरलाइन कर देता हूँ इस प्रकार, जिससे आपको बिल्कुल क्लियर समझ में आए। ये यहाँ पर मार्केट क्या है, खड़ी हुई है 24,500 पर। अब ये किन किन नंबर को अचीव कर चुकी है, तो यहाँ पर आपका आएगा 24,400, 24,300, 24,200। ये सभी नंबर क्या कर चुकी है, मार्केट अचीव कर चुकी है। और अचीव करने के बाद आपकी कहां पर पहुंची है, 24,500 पर। तो ये क्या हो जाएंगे आपके आईटीएम, ठीक है। और जितना आप लोग अंदर बढ़ेंगे उतना आईटीएम आपका डीप इन द मनी होता जाएगा। मतलब कि अगर 24,200 के पहले क्या आएगा 24,100, फिर 24,000, तो ये सारे क्या हो जाएंगे, धीरे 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 डीप इन द मनी में चले जाएंगे। और अगर ओटीएम की बात करें तो जितना आप लोग यहाँ से आगे बढ़ेंगे, जैसे 24,800 के बाद 24,900, फिर 25,000, तो ये धीरे धीरे क्या होंगे आपके बढ़ते ओटीएम होते जाएंगे, ठीक है, डीप ओटीएम होते जाएंगे। अब यहाँ पर हमने सबसे पहले आपको एक चीज बताई थी कि डेल्टा जो होता है उसकी मदद से हम लोग यहाँ पर पता करेंगे कि 100 पॉइंट बढ़ने पर आपका कितना पैसा क्या होगा, प्रॉफिट बनेगा। तो यहाँ पर डेल्टा की जो वैल्यू होती है वो मैंने बताई कि 0 से लेकर 1 के बीच में होती है, ठीक है। तो दोस्तों आई एटीएम जो होता है, ठीक है, ये वाला जो आपका जहां पर मार्केट चल रही है वहां पर डेल्टा की जो वैल्यू होती है वो लगभग में आपकी कितनी होती है, 0.5, कितनी, जीरो दशमलव जीरो दशमलव पाँच, आप लोग हिंदी में समझिएगा जीरो दशमलव पाँच। और अगर जितना आप लोग अंदर बढ़ेंगे जैसे 24,400, तो इसकी डेल्टा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, बढ़ जाएगी 0.6। और अंदर जाएंगे तो इसकी डेल्टा की वैल्यू और बढ़ जाएगी, और अंदर जाएंगे तो इसकी डेल्टा की वैल्यू और बढ़ जाएगी। तो इसी प्रकार जितना ज्यादा आप लोग अंदर की तरफ जाएंगे, ठीक है, उतनी ही ज्यादा आपकी डेल्टा की जो वैल्यू है वो बढ़ती हुई जाएगी। अब दोस्तों जितना ज्यादा आप लोग ओटीएम में जाएंगे उतना डेल्टा की वैल्यू क्या होगी, घटती हुई जाएगी। जैसे कि 24,500 ये क्या है आपका एटीएम, तो यहाँ पर इसकी वैल्यू कितनी है, 0.5, ठीक है।
इसके बाद चौबीस हजार छह सौ ये क्या हो गया, ये, ये आपका लिए ओटीएम हो गया, ठीक है। तो इसकी जो वैल्यू होगी डेल्टा की कितनी रह जाएगी, जीरो दशमलव चार। फिर और ज्यादा ओटीएम में जाएंगे जीरो दशमलव तीन, और ज्यादा ओटीएम में जाएंगे जीरो दशमलव दो। तो इसी प्रकार क्या होता है कि जहां पर आपकी मार्केट चल रही है वहां का जो डेल्टा होता है वो आपका जीरो पॉइंट फाइव होता है, ठीक है। जीरो पॉइंट फाइव वन भी हो सकता है, जीरो पॉइंट फाइव टू भी हो सकता है, जीरो पॉइंट फोर एट या नाइन। इसी प्रकार आपकी जो एटीएम की डेल्टा वैल्यू होती है इस प्रकार का क्या होती है, देखी जाती है। और जितना अंदर आप लोग जाएंगे, इस साइड में जाएंगे आईटीएम के अंदर, उतनी ही ज्यादा आपकी डेल्टा की वैल्यू क्या होती जाएगी, बढ़ती हुई जाएगी। एंड जितना आप लोग करंट मार्केट प्राइस से दूर जाएंगे, ठीक है, आगे की ओर, उतना इसकी डेल्टा की वैल्यू क्या होती जाएगी, घटती हुई जाएगी, ठीक है। तो दोस्तों इतना तो हमने अभी आपके सामने समझा दिया है। अब हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि किस प्रकार मार्केट में पॉइंट्स बढ़ने पर आपका प्रॉफिट होता है। तो सबसे पहले आपको क्या पता होना चाहिए, सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि, कि आपकी जो nifty है, ठीक है, यहाँ पर मैं फिर से लिख देता हूँ, आपकी जो ये क्या है nifty है, nifty में आपकी लॉट में बाइंग होती है, ठीक है। तो एक लॉट यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, एक लॉट कितनी क्वांटिटी के बराबर होती है, पच्चीस क्वांटिटी के बराबर, ठीक है। तो nifty की जो एक लॉट होती है उसमें पच्चीस क्वांटिटी होती है। अब दोस्तों यहाँ पर मान के चलते हैं कि आपका जो चौबीस हजार पांच सौ है जहां पर मार्केट खड़ी है, यहाँ पर जो इसका प्रीमियम है, जो इसका रेट है वो सौ रुपए है, ठीक है। चौबीस हजार पांच सौ का जो ये जो स्ट्राइक प्राइस है, इसका जो रेट है, जो इसका दर बोली जाती है, या फिर आप लोग एलटीपी भी बोल देते हैं, ये सारी चीजें, इसका जो रेट है कितना है, सौ रुपए है। अब सौ रुपए के हिसाब से एक लोट में कितनी क्वांटिटी होती है, पच्चीस क्वांटिटी होती है nifty के अंदर। तो यहाँ पर क्या होता है कि आपको कितना पैसा पे करना पड़ा, पच्चीस सौ रुपए, ठीक है। कितना पैसा पे करना पड़ा, पच्चीस सौ रुपए यहाँ पर आपको पे करना पड़ा। अब दोस्तों यहाँ पर आप लोग देखिएगा कि आपने यहाँ पर जब बाइंग की थी तब इसकी डेल्टा की वैल्यू कितनी थी, जीरो दशमलव पांच। कितनी, जीरो दशमलव पांच यहाँ पर क्या था, डेल्टा की वैल्यू थी। अब दोस्तों यहाँ पर आप लोग देखिएगा कि जो जब हम लोग क्या करेंगे, सौ आपका रेट कितना था, सौ रुपए, ठीक है। अब सौ रुपए की गुणा जब हम लोग जीरो दशमलव पांच के साथ करेंगे तो आपका आंसर कितना निकल कर आएगा, आपका आंसर निकल कर आएगा पचास, ठीक है, ओके। अब, अब यहाँ पर आप लोग ये देखिएगा कि मार्केट यहाँ से क्या हुआ, चौबीस हजार पांच सौ से मार्केट कहाँ चली गई आपकी चौबीस हजार छह सौ पर। यहाँ पर कितने पॉइंट का मूव आया, यहाँ पर सौ पॉइंट का यहाँ पर क्या आया, मूवमेंट आया।
तो दोस्तों यहाँ पर जब आपका 100 पॉइंट का मूवमेंट आया तो यहाँ पर जो रेट बढ़ेगा आपका वो किस हिसाब से बढ़ेगा, यहाँ पर 50 के हिसाब से, ठीक है। जीरो दशमलव पाँच की जब आप लोग इसके साथ गुणा करेंगे जितने का आपका रेट चल रहा था, तब आपका आंसर निकल कर आया है 50। अब दोस्तों ये जो पचास रुपये निकल कर आया है ये आपका एक क्वांटिटी का निकल कर आया है, कितने का, एक क्वांटिटी का, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देखिएगा कि पहले आपने जब बाइंग की थी तब यहाँ पर रेट कितना था, सौ रुपए। अब इस सौ रुपए में यहाँ पर इस सौ रुपए में इस वाले पचास रुपए को जब आप जोड़ देंगे तब यहाँ पर आपका आंसर आएगा एक सौ पचास रुपए। अब दोस्तों यहाँ पर आप लोग देखिएगा कि एक सौ पचास रुपए जब आपकी आपका क्या हो गया, प्रीमियम हो गया, क्योंकि मार्केट यहाँ से क्या हुई, ऊपर की साइड में बढ़ी, और जब मार्केट आपकी आपके अकॉर्डिंग आपकी दिशा में मार्केट बढ़ी है तब यहाँ पर आपका पैसा बढ़ेगा। और पैसा किस हिसाब से बढ़ेगा, तो मैंने ये यहाँ से निकाल लिया कि पैसा किस हिसाब से बढ़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपने सौ रुपए की बाइंग की थी वो अब बढ़कर कितना हो गया है, डेढ़ सौ रुपए, ठीक है। तो अब हम लोग इस डेढ़ सौ रुपए के साथ किसकी गुणा करेंगे, पच्चीस की गुणा करेंगे। तो यहाँ पर आपका आंसर कितना निकल कर निकल कर आएगा, सैंतीस सौ पचास रुपए, ठीक है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर डेढ़ सौ क्या था आपका, एक क्वांटिटी का रेट था, ठीक है, और आपके पास पच्चीस क्वांटिटी थी एक लोट के अंदर, तो इसकी इसकी जब मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर कितना आया, सैंतीस सौ पचास रुपए। अब दोस्तों यहाँ पर आप लोग देखिएगा कि जब आप लोग सैंतीस सौ पचास रुपए में से आपने बाइंग कितने की की थी, पच्चीस सौ रुपए की, इसको क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। जब इसको आप लोग माइनस करेंगे पच्चीस सौ रुपए को, तब यहाँ पर आपका आंसर निकल कर आएगा बारह सौ पचास रुपए। तो दोस्तों ये जो बारह सौ पचास रुपए है ये क्या हुआ, ये आपका यहाँ पर प्रॉफिट निकल कर आया है। क्या है आपका प्रॉफिट। तो दोस्तों यहाँ पर आपने बाइंग कितने रुपए से की थी, पच्चीस सौ रुपए से, और यहाँ पर आपको प्रॉफिट कितने का हुआ, बारह सौ पचास रुपए का। तो दोस्तों बारह पच्चीस सौ को जब आप लोग दो आ, मतलब क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे दो से, तो यहाँ पर आप लोग देखिएगा देखिएगा बारह सौ पचास कर लें या फिर पच्चीस सौ को दो बार में डिवाइड कर लें, भाग करके दो करें, तो यहाँ पर आपका आंसर आएगा बारह सौ पचास। तो यहाँ पर आप लोग पच्चीस सौ डिवाइड बाई दो, यहाँ पर आपका आंसर निकल कर आएगा बारह सौ पचास। तो कहने का मतलब क्या है, यहाँ पर आपका जो डेल्टा था जीरो दशमलव पाँच, इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर जितनी सौ पॉइंट अगर मार्केट बढ़ेगी तो यहाँ पर फिफ्टी परसेंट यहाँ पर आपका क्या होगा, मुनाफा देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर पच्चीस सौ से आपने बाइंग की थी, आपको प्रॉफिट कितने का हुआ, बारह सौ पचास का, तो इसका क्या हो गया, आपका पचास परसेंट यहाँ पर प्रॉफिट देखने को मिला है, ठीक है। तो दोस्तों I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि किस प्रकार मार्केट में 100 पॉइंट बढ़ने से आपका पैसा किस हिसाब से बढ़ता है, ठीक है। तो दोस्तों I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। एंड दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करें। एंड दोस्तों अगर आपका कोई भी डाउट रह गया हो तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपका आंसर देने की पूरी कोशिश करूंगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद एंड दोस्तों जय भारत।